हलो एवरिवान, वेलकूम टू लाइफ कलड़ू आइम शूर आपने बहुत तरेके के पीजास टेस्ट किये होंगे पर आज हम आपको एक यूनीक स्टाइल सिखाएंगे पीजा बनाने का ये बहुत ही क्रिस्प पनता है और सभी को बहुत पसंद आएगा हमें चाहिए एक प्यास कटी हुई, एक टमाटर कटे हुई, शिमला मिर्च कटी हुई, एक क्यूब चीज, टू टेबल स्पून स्वीट कॉंस, तुटकी भर चीनी, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून ओरिगैनो, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून सबसे पहले हम एक पैन में three teaspoon oil गरम कर लेंगे अब इसमें मैंने अनियन डाल दिया अनियन को थोड़ी दिर सौथे करेंगे अब अनियन में ही मैंने tomatoes डाल दिये और हम tomatoes को भी सौथे करेंगे अब नमक डाल दिया अब मैंने चीनी डाल दी चीनी से सॉस में एक अच्छा फ्लेवर आता है अब हमने इसमें औरेगानो डाल दिया और चिली फ्लेक्स अब इसमें मैंने टोमेटो सॉस डाल दी अब हम अच्छे से सॉस को मिक्स करेंगे और हमें sauce को जब तक पकाना है जब तक कि वो side से oil ना छोड़ते sauce ने side से oil छोड़ना start कर दिया है अब हमारी pizza sauce ready है हम sauce को एकदम थंडा कर देंगे अब biscuit पे pizza sauce spread कर देंगे फिर मैंने इसपे sweet quons लगा दिया है आप कोई भी vegetables लगा सकते हो अब मैंने इसपे green capsicum भी लगा दिया है और खूप सारजीज ग्रेट कर दिया लास्ट में oregano स्प्रिंकल कर दिया अब हम इसे bake करेंगे हमने एक pan को पहले से ही preheat कर लिया है और इसमें biscuits को place कर दिया biscuits को तब तक bake करना है जब तक की cheese melt ना हो जाए अब pan को ढग देंगे और low flame पे हम इसे bake करेंगे देखे बिना oven के भी cheese कितने अच्छे से melt हो गया c how delicious it is looking हमारे biscuit pizza bites are ready to serve hope you like it If you like a recipe, please like, share and subscribe.